हमारे बेसिक टॉपिक्स सारे गवर होगा गलम ने लास्ट टॉपिक जो गवर किया उसको नाम था इश्व अप्षियर पर कांसेडरेशन अधरें कैश वो टॉपिक भी होगा हमारे लॉपिक पिल भी कोई डाउट्स हो तो आप बार में गूश लेना मैं से फिलहाल नेक्स ट करता है कि इसके ओपर हमारे सारे लॉपिक कांट होता है जिसके ओपर हमारे सारे लॉपिक करते हैं उसको नाम है ओवर सब्स्क्रिप्शन का पहले तो मतलब समझते हैं क्या होता ओवर सब्स्क्रिप्शन ओवर सब्स्रिप्शन का मतलब है रहे हो, हमने, यानि कि हमारी कम्पनी ने, इस्यू करे है, 1 lakh shares, ठीक है? और, पब्लिक ने जो अप्लिकेशन भेजी है, यानि कि हम उने जो अप्लाय करा है, जो सब्स्रिप्शन आया हमारे पास, वो आगया, 1 lakh 20,000 shares, लोगो ने भेजी, वो अब एक्सेस मनी को हम क्या करें, एक्सेस मनी के साथ हमारे पास 3 option होता है, या तो हम पूरी तरह से पैसे को reject करते, वापसी बेज दे, जिसने एक्से मनी बेजी है, उसको कहें, वापसी बेज दो, आपके जो पैसे थे वो एक्से आगे हमारे पास, that is reject और refund, दो वर्ट अप्लिकेंट्स और refund amount, ठीके पहला case, दूसरा case क्या बनता है हमारा, दूसरा case बनता है कि हम उनको reject ना करके, हम उन्हें दे प्रो राटा allotment, वर्ड क्या है, प्रो राटा, P-R-O-R-A-T-A, प्रो राटा allotment करें, प्रो राटा allotment means, उन्हें कहें कि आपका जो भी extra amount हमे receive हुआ है, हम उस excess या extra amount को next call पे adjust कर लें, समझा है, next time जब आपकी payment की बारी आएगी, तो आप उसमें ये payment adjust कर लेना, आपने जोगे extra आज पे लिया है, समझा है कुसरा case, basically, social direct दो ही case है, या तो पैसे बापसी बेज रहें, पैसे हम next time adjust कर लें, जब आपसी बेज रहें, तो क्या आया हमारा refund, reject और refund, दूसरा option क्या रखा, जितना भी extra आया, उसे next time आप adjust कर लें, हो गया prurata, तीसरा case क्या है, इन दोनों का combination, जो 20,000 extra आये, इसमें से कुछ किये तो पैसे बापसी बेज दो, और कुछ को कहो next time adjust कर लें, ठीक है, तो हमारे मास 3 option बने, इसी तरह क्या कर रहा हूँ, इसी को, इस question की तरह frame कर रहा हूँ, suppose lag में सुआ कुछ भी होगा, आपको data pick up करता है, क्या लिखा है, ABC limited issue, 1 lakh shares of rupees 10 each, तो मैं यहाँ और add कर रहा हूँ data, कितने share of rupees 10 each, payable as, उन्हों में बता गया, 2332, यानि के application, allotment, first call, और second and final call, इस तरह से हमें information, फिर उसके निचे लिखा है, however, the applications were received for 1,20,000 shares, application कितने ही लिया गई, 1,20,000 shares, उसके बाद कुछ ऐसी बात आपको जरूर बताई गई होगी, कि company ने access application को reject कर दिया, या उन्हें प्रोराटा allotment कर दिया, या फिर तीसरा option क्या हो सकता है, partly reject, partly प्रोराटा, कुछ को तो वापसी बेच दिया पैसे, और कुछ के क्या का, next time, adjust कर दो, data समझा है किस तरह से given हो सकता है, तो एक तो simple data होगा, plus एक line जरूर लिखी होगी, कि access का करना क्या है, ठीक है, तो उस line पे focus करेंगे, साथ हैं तीन case बनाते हैं, सबसे पहले रहें, कोई भी case हो, application की entry पे कोई फरक नहीं आने बाला, पहली entry, क्या रहेंगी, application की जो normal entry रहती है, bank account debit, to share application, कितने सा रहेंगी, 1,20,000 shares, into 2, application कितने सा रहेंगी, 2 रुपे की application है, कितने share पे रहेंगी application बनी, 1,20,000 shares, 1,20,000 into 2, 2,40,000 shares, 2,40,000 rupees, तो हमारा जितना भी पेसा आया हमने, receive करने हैं, अब इसके बाद आप ध्यान लगना, next entry होती है, application transfer करने की, क्या होती है, normal case में entry, share application to share capital, पर अब ये entry change होगी, as per the situation, अगर first case हुआ देखो बिटा, मैं first case क्या बनारा हूं, second entry के लिए, तीन cases बनारा हूं, first case हम बना रहे हैं, reject, oblique refund, अगर ये लिखा है, तो क्या entry होगी, दूसरा case, pro rata, यानि कि किसी को reject नहीं कर रहे हैं, सबकी payment next time adjust कर रहे हैं, ठीक है, third case में बनारा हूं, reject, for 8000, and pro rata, remaining, remaining कितने हैं बचे बाई, 12000, remaining, 12000 बचे बचे, क्योंकि total extra कितने थे, 20,000, 20,000 बचे आप में same, कितने shares कर रहे हैं थी, 1 lakh, 23,000 shares, into, 240, 240 की application आने के बाद, हमारे पास 3 option थे, या तो सब के पैसे हम क्या करें, वापसी करते हैं, किसके, जो extra, कितने extra थे, 20,000 excess थे, excess amount को या तो हम, वापसी बेज़ थे, पहला option, दूसरा option था, उनको pro rata या नहीं होने कहें, तो आपने extra message दिये उसे, next call में address करेंगे, या फिर हम दोनों का mixture, कि भाई, 8,000 को reject करेंगे, बाखी जो पल्चे रहे हैं, उसे कहेंगे, कि आप, अगरी time adjust कर लेना, जब आपने next balance पे करना होगा, तो अगर refund की बात आती है, तो entry क्या होगी, देखो normal entry क्या होती है, share application, to share capital, आपकी normal entry ही होती है, पर हमने कुछ लोगों के पैसे वापसी करें, तो हमारा normal rule क्या कहता है, debit word comes in and credit word, जब पैसे आये थे तो debit कर लिया पैसे वापसी भेज रहे हो, तो bank को credit भी करना पड़ेगा, तो हम लिखेंगे to bank, amount समझना कैसे, application कितने क्या है थी 240, तो यहां सर 240 ही आएगा, actual में कितनी होनी चाहिए वो, 1 lakh into 2, जितने share actual में हमने दिये थे, तो यहां में कितना आ रहेगा, 2 lakh, bank में क्या आ रहे है, जितने extra form हमने वाक सी रहे दिया, यानि कि 20,000 शेयर into 2, means 40,000 शेयर into 2, means 40,000 शेयर into 2, means 40,000 शेयर into 2, जितने extra है, यानि कि 20,000 शेयर पर जो extra पैसे आये थे, पहली बाद तो क्या करा, वाक सी बेज दिये, दूसरा option क्या है, उन्हें कह दिया कि भाई आपसी नहीं दे रहे आपको पैसे, आपके जो extra आये हैं उसे हम next time, adjustment पैसे, next time मतलब application से next क्या होता है, to share capital, to share allotment, क्योंकि extra यतना था, कहां चला लिए, allotment, तो क्या लिखता थे, जब भाई एक्स्रा आपसी नहीं तो तो बैंक तर दिया, उन्हें को एक्स्ट्रा को जो है, प्रोराइटा पैसे पे ले जाओ, अब अगली कॉल पे ले जाओ, तो अगली कॉल पे ले गए, लेरोभीकर, यहां पे हमारा amount कितना आएगा, यहां कितना आएगा, यहां कितना आएगा, जितने share actual में हमने दिए, 1 lakh, इंटू, तू रूपीस की पी अप्टिवेशन 2 lakhs, और, allotment में क्या आएगा, जितना extra था, 20,000 into 2, यहां कि 40,000, clear, next, next क्या है हमारा, हम partly reject करेंके, और कुछ पार्ट को pro rata allotment, मैंने case इखा था, कि हमने 8,000 तो reject कर दिए, और, balance जितना भी बचा, उसको क्या करा, pro rata allotment, कितना balance है, 12,000 को balance है, क्यूंकि total 20,000 extra थे shares, तो इस case में क्या होगा देगो, normal entry है क्या, share application debit to share capital, जितो normal entry होती है, bank वाली entry के बार बुसरी entry ही होती है, share application to share capital, जिसके अब आपसी करें, उसे लिखने to bank, और जिसको बार next time register करेंगे, share allot to share, allotment, application कितने किया है, 2,40,000, share capital में कितना आएगा, 1,00,000 into 2, जितने share actual में दिये है, 2,00, bank में, जितने भी पैसे reject करें, कितने share reject करें, 8,000 into 2, यानिके 16,000, और allotment में इतने एक स्टांग, 12,000 into 2, यानिके 24,000, यहां ते कोई पापर में जीको, समझा गया, अब आगे continue करते है, पहली entry receive हो गई, दूसरी entry transfer हो गई, next entry is for allotment, allotment के entry क्या रहेगी, normal, share, allotment, debit, to, share, capital, कितने से होगी entry यहां से सुनना, देखो जितने भी extra आए थे, हमने यहां डिजेस्ट कर लिए, अब क्या करेंगे, allotment normal चलेगी, 8,000,000, जितने share हमने actual में issue करें, क्योंकि allotment तो उसी पर आएगी न, जो extra तो अडिजेस्ट कर लिया उपर, समझा आगी बाद, जितने 20,000 एक्स्टा देख, या तो आप से भेज़ दिए, या उनको कहते next time adjust करेंगे, या कुछ reject, कुछ next time, allotment due, तो पूरे से ही होगी, कितने से जितने शेयर लोगों को उनने दिये हैं, कितने शेयर दिये हैं, कितने शेयर दिये हमने आपे, एक लाग एक लोग, ठीक है, 20 होगी एक लार इंटिंटीन, किरी合 लार का? ये वे इसात है है समझा, इसके बाद हम किया कर रहेंगे? जहांते समाईने अ., इसके बाद हमें इसके पैसे रीसीप करने है However, आलक्मेंट रीसीब करेंगे न?. आलर्ट्मेंट रिसीब करेंगे न?. प्राइट पर ग्यां से समझना अगर केस बन था तो अलॉट्मेंट पे कुछ अध्येस्ट हुआ था जितना एक्स्टा तब आपसी नहीं तो हमें कुछ अध्येस्ट करना अलॉट्मेंट पे पूरी 3 लाग के 3 लाग है कि अलॉट्मेंट केस 2, जो प्रोराटा था, क्या उसमें अलॉट्मेंट के बारे में कुछ लिखा था, हुँस लिखा था, हुँस लिखा था, 40,000 रूपे अगली बार एड्रेस्ट लेना, तो 3,00,000 में से 40,000 माइनस हो जाएंगे, आप कितने देंगे, 2,60,000 रूप्टें, केस 3 में, क्या कुछ अलॉट्री पेड्रेस हुआगा, येस, कितना, 24,000, तो हम 3,00,000 माइनस हो जी 4,00,000, यानिके 2,70,000, 6,000 से एंट्री करेगे, समझाया, इसके बाद जो 1st call की एंट्री थी, 2nd call की एंट्री थी, उस पे कोई परक नहीं आएगा, वो एंट्री कितने से जो 2,00,000, 8,000,000, तो हमारा कॉंसे इतने शी बात कहता है, जो अच्छा बार बार गार गन्फ्यूस करता है, इस टॉपिक को ऐसे करों कि पूरा शेटर बहुत एजी होदा है, जैसे करों कि बूलो ना, क्या कह सकते हैं, जादा एप्लिकेशन आगई, उस आप्लिकेशन को क क्रास ने सकते हैं जाद से आधार को क्या प्रिएंगे के हमने क्या डार फिर ऑपकिशन तो दूबार है चैली एंट्री तो जितनी आप्लिकेशन होगी एक भी पीस आई थी इंटू जितने ही आप्लिकेशन है थिस्केंद रींस है फेडिकों के रहा है यह वाफिशन है शो घर ठीज महतक करें है मिलाई कि किन्हीं मेले तो किया मैं तो मुला रहा है स्वाट शूरल यह कुछ वा कि इंद रतल तो होगए और हिज्सलें आपकर नंती है कि वहल ev city nut का माँट कुछ एडजस्ट होने वाला है वो माइनेस करके निसीफ तर लेंगे पर आगी वी कॉस्टिंग बिल्कुल नौन हो जाता है ठीक है तो इसको एक दिमाज में समरी बना लो step by step first call second call अब वो एक लाग से लेगी इस इतने share actual में दिये one lag into three first call and one lag into two second call नौमल यह इंग दीज है जाद है कर लोगे कंप्लीट कर रो concept no doubt